दृष्टिम च नष्टा विविधम जायत च जगत तमोमयम एक रूपम। अगर किसी व्यक्ति की देखने की क्षमता खत्म हो जाए तो पूरा संसार उसके लिए अंधकार के समान हो जाता है। देखने की क्षमता सीधी सीधे retina की कंडीशन के ऊपर डिपेंड करती है। retina आंख के पीछे का एक लेयर है जिसमें खराबी अगर आ जाए किसी भी वजह से तो देखने की क्षमता डायरेक्टली अफेक्ट होती है। मेरे साथ अंत तक इस video में बने रहें। मैं आज आपको बताऊंगा कि आयुर्वेद में किस तरह से retina की बीमारियों का इलाज संभव है या कंट्रोल किया जा सकता है। नमस्कार, मेरा नाम Dr. Dinesh Sharma, Prakash Nethralaya एवं पंचकर्म केंद्र में मैं आपका स्वागत करता हूं। सर्वेंद्रियाणाम नयनम प्रधानम, इस श्लोक से हम सब लोग भलीभांति वाकिफ हैं। शरीर की 11 इंद्रियों में से प्रधानतम यानी कि सबसे इंपॉर्टेंट इंद्रिय आंख को माना गया है। हजारों किताबों के लाखों पन्ने आंखों की खूबसूरती के बारे में भरे पड़े हैं। किसी व्यक्ति के जीवन में अगर देखने की क्षमता ही ना हो तो उसको उस, वो व्यक्ति इस जीवन का आनंद ही खो देता है। देखिए, देखने की क्षमता मैं आपको पहले बताता हूं कि हमारी जो आंख है वो एक कैमरे की तरह काम करती है। कैमरे में जैसे सामने एक शटर है, उसके जो हमारी कॉर्निया, उसके पीछे एक लेंस है और लेंस के पीछे रील लगी होती है जैसे कैमरे में, ठीक इसी तरह से हमारी आंख में बिल्कुल पीछे वाला हिस्सा जहां पे पिक्चर बनती है हम उसको retina के नाम से जानते हैं। मैं आज के इस video में सिर्फ retina के बारे में ही बात करूंगा। किसी भी कारण से अगर retina के अंदर कोई खराबी आ जाए तो वो खराबी डायरेक्टली हमारे देखने की क्षमता को प्रभावित करती है। देखिए, वैसे तो आंख के अंदर बहुत सारी बीमारियां हो सकती हैं, उनमें से कुछ तो फिजिकल पेन देती हैं, जैसे आंख में ड्राई आईज, पानी आना, आंख में दर्द होना, किसी तरह से आंख में लाल हो जाना, और कुछ बीमारियां हमारी विजन को अफेक्ट करती हैं। विजन को अफेक्ट करने वाली जो बीमारियां हैं वो ज्यादातर उनमें से retina से संबंधित बीमारियां हैं, चाहे वो डायबिटिक रेटिनोपैथी हो, एज रिलेटेड मैक्युलर डिजनरेशन, या फिर retinitis pigmentosa, rod cone dystrophy, central serous retinopathy, अनेक अनेक आपके सामने लिस्ट है। इन सब बीमारियों का कनेक्शन retina में आई हुई कोई ना कोई खराबी होती है। इसके अलावा भी बहुत सारी ऐसी बीमारियां हो सकती हैं जो retina में खराबी आने के कारण उत्पन्न होती हैं और विजन को अफेक्ट करती हैं। वजह अलग अलग हो सकती है, लेकिन फाइनली retina के अंदर डिजनरेशन होकर देखने की क्षमता प्रभावित होती है। मैं बात करूंगा आयुर्वेद की। आयुर्वेद में Shalakya Tantra नाम से एक अलग से डिपार्टमेंट हजारों साल पहले डिफाइन किया गया है। उस डिपार्टमेंट में सिर्फ नेत्र रोगों की अगर बात की जाए, छिहत्तर अलग अलग स्पेसिफाइड बीमारियों के डायग्नोसिस, उनका, उनके symptoms, उनका प्रिवेंशन और उनके ट्रीटमेंट मॉडलिटीज विद प्रोग्नोसिस के बारे में बहुत डिटेल में बताया गया है। retina की सभी बीमारियों की क्लिनिकल कंडीशंस को समझते हुए उनको मोटे तौर पे तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। पहली है जेनेटिक डिजीज, दूसरी है मेटाबॉलिक डिजीज और तीसरी है traumatic retinal disease. Genetic disease का मतलब है जो बीमारियां जन्मजात हैं, जब से जिस दिन बच्चे का जन्म हुआ उस बीमारी का आ, की शुरुआत उसी दिन से थी, वो बीमारी का बीज बॉडी के अंदर पहले से ही था। वो एक अलग विषय हो सकता है कि वो डिजीज अपने आप को कब एक्सप्रेस करना स्टार्ट करेगा। कभी कभी symptoms पांच साल की उम्र में आते हैं, कभी दस बारह साल की उम्र में आते हैं, और कभी कभी तो वो जो जेनेटिक डिजीज है वो अपने आप को एक्सप्रेस करना ही बीस पच्चीस या तीस साल की एज में स्टार्ट करती है। जैसे कुछ डिजीज है retinitis pigmentosa, cone dystrophy, Stargardt disease, rod cone dystrophy, बहुत सारी अलग अलग कंडीशंस इसमें हो सकती हैं। जो ये सब बीमारियां जेनेटिक ओरिजिन की हैं, जन्मजात हैं। जेनेटिक में भी कुछ डिजीज हेरिडिटरी होते हैं जो वंशानुगत चलते हैं और कुछ पहली बार ही एक जन, एक, एक जनरेशन से अपने आप को एक्सप्रेस करना स्टार्ट करते हैं। दूसरी कैटेगरी है मेटाबॉलिक डिजीज की। मेटाबॉलिक डिजीज का मतलब हुआ कि वो अपने आप में आंख की बीमारी तो है, लेकिन उसकी वजह शरीर में होने वाला किसी दूसरे ऑर्गन के कोई डिफेक्ट है। जैसे डायबिटीज की वजह से retina की खून की नसें कमजोर होकर उसमें जो बीमारी आती है, डायबिटिक रेटिनोपैथी हम जिसको कहते हैं, उसकी मूल वजह अनकंट्रोल्ड डायबिटीज लेवल्स है। दूसरा एग्जाम्पल है सेंट्रल सीरस रेटिनोपैथी, सीएसआर। आंख की बीमारी तो है लेकिन उसकी मूल वजह शरीर के अंदर और दिमाग के अंदर होने वाला तनाव है। फिजिकल स्ट्रेस, केमिकल स्ट्रेस या मेंटल स्ट्रेस की वजह से कई दफा ऐसा बदलाव भी आ जाता है कि retina की ब्लड वेसल्स में से लीकेज हो जाती है और वो फ्लूइड जो वहां इकट्ठा होता है उस डिजीज को हम सेंट्रल सीरस रेटिनोपैथी कहते हैं। तीसरी कैटेगरी है ट्रॉमेटिक डिजीज की। जैसे चोट लगने की वजह से कई बार retina में डिटैचमेंट आ जाए, कोई ब्लड वेसल लीक कर जाए, वो सब कैटेगरीज चोट लगने के कारण जो डेवलप होती है उनको ट्रॉमेटिक कंडीशंस के अंदर रखा जाता है। देखिए, आयुर्वेद के दृष्टिकोण से अगर retina की बीमारियों का इलाज समझने की हम कोशिश करें तो आयुर्वेद में सात तरह के तो स्पेशलाइज्ड आई प्रोसीजर्स को बताया है। तर्पण, पुटपाक, सेक, आश्योतन, अंजन, पिंडी और विडालक, ये नाम संस्कृत के नाम हैं, लेकिन इन सब चीजों का एक्सटर्नल आई प्रोसीजर्स के रूप में एप्लीकेशन जो है मेडिसिन का, वो इन सात तरह की जो स्पेशलाइज्ड आई थेरेपीज हैं उनके अंदर करते हैं। इसमें जड़ी बूटियों का काढ़ा बना के जो वॉशिंग है उसको हम आ, सेक बोलते हैं। आंख के ऊपर कुछ लेप लगाने को पिंडी और विडालक की कैटेगरी में रखते हैं, और आंख में मेडिकेटेड घी एक प्रिस्क्राइब टाइम ड्यूरेशन तक फिल करना उसको हम तर्पण कहते हैं, एंड सो ऑन। बहुत सारी उसकी डिटेल में मैं नहीं जाऊंगा, लेकिन ये स्पेशलाइज्ड आई ट्रीटमेंट्स हैं जो आयुर्वेद में retina की बीमारियों का इलाज करने के लिए बताए गए हैं। पांच प्रोसीजर्स जिसको हम ओवरऑल डिटॉक्सिफिकेशन के लेवल पे भी जानते हैं, जिनको पंचकर्म की प्रक्रियाएं कहते हैं, उनका भी इस्तेमाल एक जो आई स्पेशलिस्ट है, आयुर्वेदिक आई स्पेशलिस्ट है, वो retina की बीमारियों का इलाज करते समय करता है। कई दफा सारे प्रोसीजर्स करने की जरूरत पड़ती है। अगर बीमारी बहुत बड़ी ना हो तो कई बार कुछ एक प्रोसीजर्स का इस्तेमाल करने से भी काम चल जाता है। कई बार पांचों प्रोसीजर्स का इस्तेमाल करना पड़ता है, या अगर कई दफा symptoms बहुत अग्रेसिव नहीं है तो पांच में से एक, दो या तीन प्रोसीजर्स का जो आयुर्वेदिक आई स्पेशलिस्ट अपनी समझ के अनुसार डिसाइड करते हैं depending on the disease condition, उनका नेत्र रोग चिकित्सा के अंदर प्रयोग करते हैं। वो पांच प्रोसीजर्स का नाम है वमन, विरेचन, आस्थापन वस्ती, अनुवासन वस्ती और नस्य। ये पांच पंचकर्म की प्रक्रियाएं हैं जिससे बॉडी का डिटॉक्सिफिकेशन करके उसके बाद नेत्र क्रियाकल्प के लेवल पे आते हैं, जिससे रेटिनल डिजीज का इलाज होने की संभावना, परमानेंट क्योर एस्टेब्लिश होने की संभावना बढ़ जाती है। इसके अलावा मैं आपको बताना चाहूंगा कि कुछ अलग शॉर्ट प्रोसीजर्स भी हैं जो एक retina के डिसऑर्डर को ट्रीट करते हुए इस्तेमाल में लिए जाते हैं सपोर्टिव प्रोसीजर के रूप में, जैसे शिरोधारा, जैसे शिरोवस्ती, अभ्यंग, स्वेदन and many many And list is very long actually. इसके अलावा आयुर्वेद में सैकड़ों ऐसे आई ड्रॉप्स के फॉर्मुलेशंस भी उपलब्ध हैं जिनका प्रयोग नेत्र रोगों की, retina के डिसऑर्डर्स की चिकित्सा करने के लिए अलग-अलग स्टेजेस पे किया जाता है। उनमें से बहुत सारे फॉर्मुलेशंस तो ऑलरेडी मार्केट में कमर्शियल लेवल पे अवेलेबल हैं, मार्केट के अंदर उपलब्ध हैं, या कुछ फॉर्मुलेशंस को एक आयुर्वेदिक आई स्पेशलिस्ट अपने पेशेंट की जरूरत के हिसाब से, उसकी retina की कंडीशन की आवश्यकता के हिसाब से इन हाउस उनकी प्रोडक्शन भी करते हैं। कहने का मेरा अभिप्राय ये है कि अगर आपको भी retina की कोई डिजीज है या आपके किसी जानकार को है, कन्वेंशनल साइंस निश्चित रूप से इतनी डेवलप हुई है कि बहुत सारे इमरजेंसी की कंडीशंस में उनका, आ, उस, उस कन्वेंशनल साइंस का इस्तेमाल करने से हम विजन का बचाव कर सकते हैं। बट ऐसे अनेकानेक रोग हैं जिनका कन्वेंशनल साइंस में भी एक लिमिटेशन के साथ ही ट्रीटमेंट हो पाता है। लॉन्ग टर्म मैनेजमेंट बहुत पुअर है। आयुर्वेद ऐसे मेटाबॉलिक कंडीशंस के लिए, जेनेटिक डिसऑर्डर्स के लिए और भी कई, अ, डिजनरेटिव कंडीशंस में बहुत सफलतापूर्वक अपना काम करता है, अपना असर दिखाता है। पेशेंट की विजन को आगे डैमेज होने से रोका जा सकता है, ना केवल आगे डैमेज होने से रोका जा सकता है बल्कि उसको हम एक विद इन लिमिटेशंस इंप्रूव भी कर सकते हैं। आप एक बार आयुर्वेद को एक्सप्लोर करें। अगर आपके किसी नियर एंड डियर को retina से संबंधित कोई प्रॉब्लम है, एक बार हमारे नंबर पे फोन करके बात करें। अगर उनको भी किसी ऐसी बीमारी से वो पीड़ित हैं जिसका इलाज करते करते वो परेशान हो गए हैं, कोई समाधान नहीं मिल पा रहा, आयुर्वेद इज ए चॉइस। आप हमसे भी बात कर सकते हैं या आपके नियर में अगर कोई दूसरा आयुर्वेदिक आई हॉस्पिटल है कि कोई आयुर्वेदिक आई स्पेशलिस्ट है, आप वहां भी संपर्क कर सकते हैं। मेरा ऐसा मानना है कि आयुर्वेद का Retinal Disorders में अगर एक सही तरीके से इस्तेमाल किया जाए तो पेशेंट की विजन को डैमेज होने से बड़े ही सफल तरीके से हम प्रिवेंट कर सकते हैं। इस video को शेयर जरूर करें उन लोगों के साथ जिनको retina से संबंधित कोई प्रॉब्लम है और उन्होंने आज तक आयुर्वेद को ट्राई नहीं किया है। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुख भाग भवेत्। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।